अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Sherry Rocks Official. आज की इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि प्रोग्रामिंग के अंदर do while loop किस तरह से यूज़ किया जाता है and one of the most important thing, इस do while loop को हम प्रोग्रामिंग के अंदर क्यों यूज़ करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको बताता चलूँ कि प्रोग्रामिंग के अंदर ना जब हम कोई प्रोग्राम लिखते हैं तो उसमें एक छोटा सा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। वो प्रॉब्लम क्या है उसको देखते हैं। ओके, सो मेरे पास ये एक प्रोग्राम है, अब इसको रन करते हैं और अपनी प्रॉब्लम देखते हैं। सो, ये हमारा प्रोग्राम जो है रन हो चुका है एंड अच्छा, अब प्रॉब्लम यह है कि हमारा जो प्रोग्राम है ना वो एक बार रन होकर स्टॉप हो गया, अब एग्जिट हो गया हमारा प्रोग्राम। हम ये चाहते हैं कि हमारा प्रोग्राम जो है वो रुके नहीं, वो चलता रहे। और कब तक चलता रहे उसमें भी सिचुएशन है, वो तब तक चले जब तक यूज़र चाहता है। लाइक like हम एक यूज़र को मैसेज डिस्प्ले करा दें कि प्रेस वाई टू कंटिन्यू, या कोई भी एक मैसेज डिस्प्ले करा दें कि जब तक यूज़र वो मैसेज ट्रू करता रहेगा, वो येस लिखता रहेगा या वाई प्रेस करता रहेगा, तो हमारा प्रोग्राम बार बार चलता रहेगा। अगर तो वो कुछ और लिख देता है, कुछ और प्रेस कर देता है, तो हमारा जो प्रोग्राम है वो स्टॉप हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि हम do while loop तब यूज़ करते हैं जब हम यूज़र को ये अलाउ करना चाहते हो कि वो अपनी मर्ज़ी से प्रोग्राम रन करे। अब do while loop start कैसे करते हैं, इसका सिंटैक्स क्या होता है, इसको प्रोग्रामिंग में यूज़ कैसे करते हैं, उसको समझते हैं। <clears throat> सबसे पहले आपको do while loop का जो है सिंटैक्स क्लियर होना चाहिए। इसके सिंटैक्स में क्या होता है, सबसे पहले हम जो अपना प्रोग्राम है वो हम लिख लेते हैं, ठीक है, टू ब्रैकेट्स के अंदर। उसके बाद ब्रैकेट्स के टॉप पर हम लोग डू लिखते हैं एंड ब्रैकेट के जो एंड पर हम लोग वाइल लिखकर इसकी कंडीशन अप्लाई कर देते हैं। अब इसको कैसे लिखते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, इसको प्रैक्टिकल करते हैं प्रोग्राम के अंदर। ओके जी, तो ये हमारा प्रोग्राम है। हमने सबसे पहले क्या करना है, हमने इसको ना टू ब्रैकेट्स में क्लोज कर लेना है, ठीक है। हमने इसको टू ब्रैकेट्स में क्लोज कर दिया एंड then जो है हमने do while use करना है, तो हमने इस ब्रैकेट के ऊपर डू लिख दिया एंड उसकी जो कंडीशन है वो हमने एंड पर लगाएंगे। एंड आपने एक चीज़ याद रखनी है कि do while के अंदर हमेशा हम वाइल के बाद हम सेमी कॉलन यूज़ करते हैं।
देखो अब होगा क्या, सबसे पहले जो है यूज़र को एक मैसेज डिस्प्ले होगा, वो एक मार्क्स इंटर करेगा एंड then जो है ये कंडीशन अप्लाई होगी कि अगर मार्क्स जो है फोर्टी से ग्रेटर हैं तो हमारे पास एक मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा कि आप पास हो। अगर तो वो आ, हमारी कंडीशन ट्रू नहीं होती तो हमारे पास ये मैसेज डिस्प्ले हो जाएगा कि आप फेल हो। ओके जी, अच्छा यहाँ तक तो हमने जो है अपना एक सिंपल सा प्रोग्राम लिख लिया, ठीक है। अब हम ये चाह रहे हैं कि प्रोग्राम रुके नहीं, हम दोबारा यूज़र को एक मैसेज डिस्प्ले करा दें और अगर तो वो कंडीशन ट्रू कर देगा तो उस बेस पे हमारा जो प्रोग्राम है वो दोबारा रन हो जाएगा। तो हम यहाँ पर जो है एक मैसेज डिस्प्ले करा देते हैं, यूज़र वन प्रेस करे कंटिन्यू करने के लिए। अच्छा, यूज़र ने चूँकि एक नंबर इंटर करना है तो इसलिए हम जो है ऊपर एक इंट के नेम से, एक नम नेम से, इंटीजर के अंदर एक नम नेम से हम लोग एक वेरिएबल डिक्लेयर करा देते हैं और उसको जो है हम यहाँ पर स्टोर करा देते हैं। अब यूज़र जो भी इंटर करेगा वो यहाँ पर स्टोर हो जाएगा। अच्छा, अब ये प्रोग्राम रन हुआ, यूज़र को एक फिर मैसेज डिस्प्ले हो गया एंड यहाँ पर आके हमने वाइल के अंदर देखना है, हमने अपनी कंडीशन चेक करनी है। जो यूज़र ने इंटर किया है जो कि नम के अंदर है वो अगर तो वन के इक्वल हो, अगर तो वन के इक्वल हो तो हमारी कंडीशन ट्रू होगी, ठीक है। अगर तो वन के इक्वल हो तभी कंडीशन ट्रू है। तो अगर यूज़र वन इंटर कर देता है तो हमारा प्रोग्राम क्या करेगा, यहाँ पर आके स्टॉप हो जाएगा और दोबारा जो है यहाँ डू से नीचे आके इसको दोबारा रन करेगा, ठीक है। अगर तो ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि यूज़र वन के अलावा कुछ भी और नंबर इंटर कर देता है तो उस सिचुएशन में हमारा जो ये प्रोग्राम है ये स्टॉप हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा। अब इसको रन करते हैं। अब इसमें होगा क्या, do while में सिचुएशन में क्या होता है, एटलीस्ट एक बार जो है ना हमारा प्रोग्राम चलेगा ही चलेगा, क्योंकि शुरू में कोई कंडीशन नहीं है। एक बार ये प्रोग्राम यहाँ से यहाँ तक रन हुआ, उसके बाद फिर यूज़र को एक मैसेज डिस्प्ले हो गया। अब मैसेज के बाद अगर तो यूज़र ने उस मैसेज पे पूरा उतरा, यूज़र ने वो नंबर जो वन है उसको प्रेस कर दिया तो हमारी कंडीशन ट्रू होगी। उसके बाद ये वापस इसका जो कंट्रोल है ऊपर चला जाएगा और सेम प्रोग्राम दोबारा रन करेगा। इसको रन करते हैं तो ये आप देख सकते हैं कि वो कह रहे हैं इंटर मार्क्स, हमने ना मार्क्स इंटर कर दिए और वो कह रहा है जी congratulations you are pass. And then वो अब हमसे एक मैसेज डिस्प्ले हो गया, वो कह रहा है प्रेस वन टू कंटिन्यू, हमने यहाँ पर वन प्रेस कर दिया। अब वो दोबारा पूछ रहा है इंटर मार्क्स, अब हमने मार्क्स इंटर किए और उसने बोल दिया जी फेल, ऊपर जो हमने प्रोग्राम किया था। अब उसने दोबारा कहा प्रेस वन टू कंटिन्यू। अच्छा, ऐसी सिचुएशन में अगर हम दोबारा वन प्रेस कर देते हैं तो जो है प्रोग्राम दोबारा पूछेगा। ओके, उसने मैसेज डिस्प्ले करा दिया और दोबारा आ गया प्रेस वन टू कंटिन्यू। अच्छा, ऐसी सिचुएशन में अगर हम वन के अलावा कुछ और कुछ भी और इंटर कर देते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने टी इंटर कर दिया, तो ऐसी सिचुएशन में हमारा जो प्रोग्राम है वो स्टॉप हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा। ओके, Okay so यार I hope कि आपको ये do while loop की समझ आई होगी। अच्छा, इसमें एक ना थोड़ी सी चेंजिंग करते हैं। अगर हम यूज़र को कहें कि वो वन की जगह वाई प्रेस करे तो हम लोगों ने क्या करना है, यूज़र वाई इंटर कर रहा है, वाई जो है एक अल्फ़ाबेट है, इसके लिए हम लोग करेक्टर डाटा टाइप यूज़ करेंगे, इंटीजर नहीं बल्कि करेक्टर डाटा टाइप। अब करेक्टर हमने नम के नेम से एक वेरिएबल डिक्लेयर करा दिया। अब करेक्टर के लिए हमें पता है हम करेक्टर को ना सिंगल कोटेशन मार्क में स्टोर कराते हैं। अब इसको रन करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि वो पूछ रहा है इंटर मार्क्स, हमने यहाँ पर अठहत्तर मार्क्स दे दिए। उसने कहा है कि प्रेस वाई टू कंटिन्यू। अगर यहाँ पे मैं वाई प्रेस करूँगा तब ये प्रोग्राम दोबारा रन होगा। हमने कहाँ पे छोटी सी मिस्टेक की है, ओके प्रेस वाई, इसको दोबारा रन करते हैं। सो I hope कि ये जो मिस्टेक थी इससे आपको भी काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इंटर मार्क्स हमने निन्यानवे मार्क्स, इतने आते तो नहीं है बहरहाल। Press Y to continue, Y, enter marks again, marks उसने पूछे, हमने तैंतीस बोल दिया, उसने फेल कर दिया। उसने कहा press Y to continue again, और हम वाई के अलावा कोई भी नंबर इंटर कर देते हैं, कुछ भी और इंटर कर देते हैं, तो हमारा जो प्रोग्राम है वो स्टॉप हो जाएगा, एग्जिट हो जाएगा। सो I hope यार आपको ना इसमें से काफ़ी कुछ समझ में आया होगा, इसका कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हुआ होगा। एंड फिर भी अगर आप में से किसी को कोई कंफ्यूजन है, कोई प्रॉब्लम है, तो वो नीचे व्हाट्सएप का नंबर भी गिवन है, वहाँ से भी मुझसे कंटेक्ट कर सकता है और कमेंट्स में आप पूछ सकते हैं कोई भी क्यूरी है। सो, इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। इंशाल्लाह नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम लोग जो हैं while loop and इसके बाद if else statement, switch statements, वो सारी हम इस अगली आने वाली प्लेलिस्ट में कवर करने वाले हैं। So thank you.